Namaskar Doston, PMO के नाम पर ठगी अब एक रिवाज बन चुकी है। आए दिन एक नया महाठग निकलकर सामने आ जाता है। चाहे कश्मीर से पकड़ा गया महाठग किरण पटेल हो या फिर संजय शेरपुरिया जैसा ठग, या फिर अब लखनऊ से पकड़ा गया अभिषेक सिंह, सबके सब पीएमओ का अधिकारी बनकर ही ठगी कर रहे हैं। क्या पीएमओ का अधिकारी बनकर ठगी करना अब इतना आसान हो गया है कि कोई भी ऐरा गैरा प्रधानमंत्री ऑफिस का फर्जी अधिकारी बन जा रहा है, वो भी पूरी प्लानिंग के साथ। दोस्तों, लखनऊ से यूपीएसआईटी की टीम ने जिस नए महाठग अभिषेक सिंह को गिरफ्तार किया है, वो खुद को पीएमओ अधिकारी बताता था और इसका रौब दिखाकर लोगों को धमकाकर उनसे वसूली करता था। हैरानी की बात तो यह है कि वो किराए के महंगे फ्लैट में रहता था, साथ ही उसके पास गनर से लेकर सिक्योरिटी गार्ड तक थे। दोस्तों, ये मामला कानपुर के बिठूर इलाके का है। बिल्डर निखिल शर्मा ने खुद महाठग अभिषेक प्रताप उर्फ संतोष से अपने कई अवैध काम करवाए थे। इसके लिए उसने कई बार मोटी रकम भी दी और अपना पायनियर ग्रीन सोसाइटी में रहने के लिए एक विला भी दिया था। उसी की मदद से निखिल ने पायनियर ग्रीन सिटी के तीन नक्शे फर्जी दस्तावेजों पर पास भी करवाए थे। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन अभिषेक की वसूली बढ़ती जा रही थी। सोसाइटी में अपने रुतबे से पंद्रह लोगों की रजिस्टर्ड सोसाइटी भी बनाकर जरूरत पर निखिल को घेरने के लिए जाल भी बुन रखा था। लेकिन अब निखिल परेशान होने लगा था, संबंधों में दरार भी आ गई थी। अंत में परेशान होकर निखिल ने बिठूर थाना प्रभारी से शिकायत कर दी। थाना प्रभारी ने पीएमओ के अफसर पर हाथ डालने से पहले इसकी जानकारी लखनऊ एसआईटी को दे दी। इसके बाद एसआईटी ने महाठग का मुखौटा उतार कर रख दिया। सारी की सारी पोल पट्टी खुल गई। उसने बेहद चालाकी से अपना जाल बुना था दोस्तों। उसके साथ में उसका एक ममेरा भाई भी रहता था जो खुद को अभिषेक प्रताप का पीआरओ बताता था। एसटीएफ को पूछताछ में अभिषेक ने बताया कि वो फर्जी पीएमओ अधिकारी बनकर लोगों से वसूली करता था। जांच में एसटीएफ को यह भी पता चला कि कानपुर में कई अधिकारी अभिषेक सिंह के पास आते जाते रहते थे। उसके यहाँ पुलिस की गाड़ियां भी आती थी। इस मामले में एडीसीपी लखन सिंह यादव ने बताया कि एसटीएफ ने अभिषेक और उसके साथी को गिरफ्तार करके बिठूर थाने में एफआईआर दर्ज कर ली है और मामले की जांच शुरू कर दी है। वैसे ये कोई पहली बार नहीं है दोस्तों, ऐसे ठग पहले भी पकड़े गए हैं। कश्मीर से पकड़ा गया किरण पटेल भी पीएमओ का अफसर बनकर सिक्योरिटी लेकर घूमता था और पुलिस को भी बेवकूफ बनाता रहता था। और गुजराती फ्रॉड संजय शेरपुरिया तो ऐसा ठग था कि पीएमओ के नाम पर दिल्ली से दरबार सजाता था। राजनेताओं से लेकर कारोबारी तक पांच मिनट की मुलाकात के लिए घंटों उसका इंतजार किया करते थे। एसबीआई का डिफॉल्टर था, घर के वाईफाई का पासवर्ड पीएमओ था, ईडी से सेटलमेंट के नाम पर फर्जी ठगी करता था। यही नहीं, जनाब मोदी जी पर किताब तक लिख चुके हैं, लेकिन मोदी जी को कुछ नहीं पता। इन सभी में एक ही बात कॉमन है दोस्तों, वो ये कि सभी पीएमओ के नाम का रुतबा दिखाकर ठगी कर चुके हैं। कोई खुद को पीएमओ अधिकारी बताता है, कोई अफसर बताता है। आखिर चल क्या रहा है देश में? आज तक ठग के नाम पर हमने सिर्फ नटवर लाल का नाम सुना था, लेकिन अब तो एक से बढ़ के एक नटवर लाल पैदा हो गए, वो भी पीएमओ वाले।
इतनी बड़ी प्लानिंग आखिर बिना पीएमओ के सपोर्ट के कैसे मुमकिन है? ऐसा कैसे हो सकता है? एक के बाद एक ठग पीएमओ का नाम लेकर ठगी करें और पीएमओ को कोई जानकारी ना हो, कैसे हो सकता है ये? आपको क्या लगता है? हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।